प्रिय विद्यार्थियों, आज हम सल्फर तंत्र की व्याख्या करेंगे। और ये जो सल्फर तंत्र है ये जल व सी ओ टू तंत्र की भांति होता है, अर्थात इसमें भी हमारा एक ही घटक कम होता है और वो होता है सल्फर। परंतु देखिएगा इसमें और जल उन तंत्रों में क्या अंतर है कि जल तंत्र और सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड तंत्र है उसमें तीन परावस्थाएँ होती हैं, जबकि गंधक तंत्र में हम देखें तो इसमें दो ठोस यानी जिसको हम ठोस परावस्थाएँ दो होती हैं, जिसको हम एक नताक्ष गंधक और दूसरा है विषम लंबाक्ष गंधक कहते हैं, अर्थात एस एम और एस आर, ये दो हमारी ठोस परावस्था है। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इस तंत्र में जो जो हमारा सल्फर तंत्र है इसमें तीन की बजाय चार परावस्थाएँ सैम में सैम में चार परावस्थाएँ होती हैं, जिसको हम विषम लंबाक्ष गंधक एस आर, एक नताक्ष गंधक एस एम, द्रव गंधक एस एल और वाष्प गंधक एस वी होता है। तो देखिएगा इस तंत्र में हम ये कह सकें कि या ये कहें हम तंत्र में कि इसमें चार परावस्थाएँ कितनी हो गई, चार हो गई, अर्थात इस तंत्र में चार परावस्थाएँ हैं और ये अगर साम्य रहती हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि ये किस प्रकार साम्य रहेंगी। देखिएगा, क्योंकि हमारा जो परावस्था नियम है वो है F is equal to C minus P plus two. अब चूँकि हमारा एक घटक तंत्र है तो सी का मान वन हो गया, और क्योंकि इस तंत्र में कितनी टोटल कितनी परावस्थाएं हैं हमारी चार, जिसको रोम्बिक सल्फर, मोनोक्लिनिक सल्फर, द्रव गंधक और वाष्प गंधक हम कहते हैं। तो इसमें यदि हम इनका परावस्था पी का मान चार रखें तो हमारा जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो यानी कितना हो जाएगा, तो देखिएगा F is equal to C minus P plus two, तो सी का मान वन है और पी का मान कितना मान लिया, मान के चलते हैं हम यहाँ पे चार, तो यहाँ पे जो हमारा डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो आ जाता है हमारा माइनस वन। तो माइनस वन यानी किसी भी तंत्र की जो डिग्री ऑफ फ्रीडम का मान शून्य हो सकता है, इससे कम नहीं हो सकता। इसका मतलब ये हुआ कि इस तंत्र में चारों परावस्थाएँ एक साथ कभी भी साम्यावस्था में नहीं रहेंगी, अर्थात इस जो तंत्र है इसमें केवल तीन ही, उन तंत्रों की भांति तीन ही परावस्थाएँ साम्य रह सकती हैं।
यदि हम विषमलंबा विषमलंबाक्ष गंधक और एक नताक्ष गंधक का संक्रमण ताप देखें तो वो होता होता है हमारा 95.6 डिग्री सेंटीग्रेड। अर्थात इस ताप पर ये दोनों एक दूसरे के साथ साम्य होते हैं। अर्थात 95.6 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे विषमलंबाक्ष सल्फ़र तथा इससे ऊपर एक नताक्ष सल्फ़र स्थायी अवस्था में रह सकती है। इसी प्रकार यदि हम कहें कि एक वायुमंडलीय दाब पर विषमलंबाक्ष सल्फ़र का जो गलनांक है, एस आर का गलनांक है, वो 114 डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि एक नताक्ष सल्फ़र का जो एस एम कहते हैं उसका जो गलनांक है वो हमारा 120 डिग्री सेंटीग्रेड है। द्रव सल्फ़र को जब गर्म किया जाता है तो इसके रंग व विस्कासिता में काफ़ी परिवर्तन हो जाता है। अतः अनंत टेम्परेचर यानी चार सौ चौवालीस पॉइंट सात डिग्री पर ये उबलने लगता है। अब देखिएगा इस तंत्र पे, क्योंकि हमने ये कह दिया कि क्योंकि इसमें चार प्रावस्थाएँ एक साम्य साथ में साम्य नहीं रह सकती, अर्थात इस पे केवल कितनी प्रावस्थाएँ रहेंगी, तीन प्रावस्थाएँ रहेंगी, मतलब पे ही साम्य रह सकती हैं। तो इस इन तीन प्रावस्थाओं को साम्य मान करके हम इस तंत्र जो हमारा वक्र है या गंधक तंत्र सल्फर सिस्टम का जो वक्र है उसको हम ताप और दाब के माध्यम में खींचते हैं और इससे हमें वक्र, क्षेत्र और त्रिक बिंदु जो अलग-अलग प्राप्त होते हैं उनकी हम व्याख्या यहाँ पर करेंगे। तो देखिएगा इस वक्र में यदि हम सर्वप्रथम देखें तो वक्र ओ ए है। ये वक्र ओ ए दो ठोस दो प्रावस्थाएँ एस आर और एस वी के मध्य साम्य साम्य को दर्शाता है। अर्थात इस वक्र पर दो प्रावस्थाएँ एस आर और एस वी साम्य अवस्था में रहेंगी, इसलिए इस वक्र को जो हमारा ओ ए है इसको एक नताक सॉरी एस आर समलंबाक्ष गंधक का ऊर्ध्वपतन वक्र भी कहते हैं, क्योंकि इसको जैसे ही हम गर्म करेंगे ठोस सल्फर को एस आर को, तो वो सीधी किसमें कन्वर्ट होगी, वाष्प में कन्वर्ट होगी। तो देखिएगा इस जो हमारा वक्र है इस पर प्रावस्थाएँ कितनी होगी हमारी, दो उपस्थित रहेंगी। क्योंकि एक घटक तंत्र है इसलिए सी का मान क्या हो जाएगा हमारा, सी का मान वन। तो इस स्थिति में इस त, इस वक्र पर तंत्र जो हमारा जो डिग्री ऑफ फ्रीडम का मान है वो क्या होगा, F is equal to C minus P plus two.
तो डिग्री ऑफ फ्रीडम का मान वन, अर्थात इस संपूर्ण वक्र पर हम किसी बिंदु की व्याख्या करेंगे तो हमें एक चर की आवश्यकता पड़ेगी, अर्थात ये हम इसमें हमारे जो वक्र है इस पर तंत्र हमारा क्या होगा, एक चर होगा, जो ये दर्शाता है कि इस वक्र पर तंत्र की व्याख्या के लिए ताप या दाब में से किसी एक की आवश्यकता होगी। यदि एक हमें ज्ञात है तो दूसरा हमें स्वतः ही उससे निर्धारित हो जाएगा। अब लीजिए वक्र ओ बी, तो देखिएगा इस वक्र ओ बी पर भी हमारी दो परावस्थाएँ कौन कौन सी, एक तो एस एम मोनो जिसको मोनोक्लिनिक सल्फर कहते हैं, और एक एस वी यानी जिसको हम द्रव वाष्प वाष्प सल्फर कहेंगे। तो इस वक्र पर भी हमारा देखिए ठोस और कौन कौन सी वाष्प परावस्था साम्य, अर्थात अर्थात इस वक्र ये भी वक्र हमारा क्या होगा, ऊर्ध्वपातन वक्र होगा, परंतु कौन सी होगा, एस एम का, जिसको हम कहते हैं एक नताश गंधक का ऊर्ध्वपातन वक्र होगा। तो इस वक्र पर भी हमारी परावस्था P is equal to one, चूँकि एक घटक तंत्र है हमारा तो C is equal to one, अतः डिग्री ऑफ फ्रीडम का मान F is equal to क्या हो जाएगा हमारा वन, अर्थात इस वक्र पर भी तंत्र हमारा एक चर होगा, जो ये दर्शाता है कि इस वक्र पर किसी बिंदु की व्याख्या के लिए केवल एक चर ताप या दाब की आवश्यकता होगी, दूसरा चर हमारा स्वतः ही निर्धारित हो जाएगा। अब लीजिए वक्र बी ई, तो देखिएगा इस वक्र पर कौन कौन सी परावस्थाएं, एक तो एस द्रव गंधक जिसको हम एस एल कहते हैं, और एक है वाष्प गंधक जिसको हम एस वी कहते हैं। तो एस एल और सैम में किसके है, एस वी, एस वी के, अर्थात ये वक्र हमारा क्या कहलाएगा, वाष्प दाब वक्र कहलाएगा। और इस वक्र पर यानी कि जो बी ई वक्र है इस पर हमारी दो परावस्थाएँ एस एल और एस वी साम्यावस्था में रहेंगी। अतः क्योंकि एक घटक परावस्था P is equal to two हो गया, और चूँकि एक घटक तंत्र है इसलिए C is equal to one, अतः इस वक्र पर यदि हम डिग्री ऑफ फ्रीडम का मान ज्ञात करें तो वही degree of freedom F is equal to C minus P plus two, तो यहाँ पे पुनः हमें डिग्री ऑफ फ्रीडम का मान क्या होगा, एक, एक प्राप्त होगा, जो ये दर्शाता है कि इस वक्र पर तंत्र हमारा एक चर होगा, जो ये दर्शाता है कि इस वक्र पर किसी बिंदु की व्याख्या के लिए केवल एक चर ताप या दाब की आवश्यकता होगी, दूसरा चर हमारा स्वतः ही निर्धारित हो जाएगा। अब लीजिएगा वक्र हमारा ओ सी, तो देखिएगा इस वक्र पर हमारी ये मैं ये कहूँ कि ठोस परावस्थाएं साम्य रहती हैं, अर्थात ठोस परावस्थाओं में से कौन कौन सी, एस आर और एस एम।
तो एस ये जो वक्र है ये हमारा दोनों ठोस प्रावस्थाओं का संक्रमण वक्र कहलाएगा। और इस वक्र पर भी किसी बिंदु के लिए हम व्याख्या करेंगे तो इस, इस वक्र पर, संपूर्ण वक्र पर प्रावस्था P is equal to one, क्योंकि ये घटक तंत्र है इसलिए C का मान वन हो जाएगा। तो इस वक्र पर भी तंत्र हमारा डिग्री ऑफ फ्रीडम का मान एक प्राप्त होगा, जो ये करता है कि ये तंत्र हमारा एक चर होगा। और ये जो, जो ये शो करता है कि इस वक्र पर तंत्र की व्याख्या के लिए केवल एक चर ताप या दाब की आवश्यकता होगी, दूसरा हमारा स्वतः ही निर्धारित हो जाएगा। अब लीजिएगा वक्र सी डी, तो इस वक्र पर कौन कौन सी प्रावस्थाएँ साम्य है, एक तो एस आर और एक क्या है हमारा एस वी, यानी यानी ठोस और कौन कौन सी द्रव अवस्था साम्य है, इसलिए ये और किस कौन सी ठोस अवस्था कौन सी है हमारे यहाँ पे एस आर। तो ये हमारा जो वक्र है ये विषम लंबाक्ष गंधक का गलन वक्र भी कहलाएगा। और इस वक्र पर यदि हम देखें तो इस वक्र पर हमारे जो प्रावस्था P is equal to कितनी हो गई टू, क्योंकि एक घटक तंत्र है इसलिए C is equal to one, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम का मान F is equal to one हो जाएगा। अर्थात इस वक्र पर भी तंत्र हमारा एक चर होगा, जो ये दर्शाता है कि इस वक्र के किसी बिंदु पर तंत्र की व्याख्या के लिए हमें केवल एक चर ताप या दाब की आवश्यकता होगी, दूसरा चर हमारा स्वतः ही निर्धारित हो जाता है। अब लीजिएगा वक्र बी सी, तो देखिएगा वक्र बी सी पे इस पर हमारी कौन कौन सी प्रावस्थाएँ साम्य हैं, तो इस पर एक तो एस एम जो कि हमारे ठोस प्रावस्था है और एक साइड में हमारी एस एल यानी देखें द्रव प्रावस्था। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस जो वक्र बी सी है इस पर भी हमारी दो प्रावस्थाएँ एस एस एम और एस एल भी साम्यावस्था में रहेंगी। अतः इस वक्र पर प्रावस्था P is equal to two, चूँकि एक घटक तंत्र है इसलिए जो डिग्री ऑफ फ्रीडम का मान है वो एफ का मान हम निकाल ज्ञात करेंगे तो वो भी हमें एक प्राप्त होगा। अर्थात इस वक्र पर भी तंत्र हमारा एक चर होगा, जो ये दर्शाता है कि इस वक्र पर वक्र पर तंत्र के किसी बिंदु की व्याख्या करने के लिए हमें केवल एक चर ताप या दाब की आवश्यकता होगी, दूसरा चर हमारा स्वतः ही निर्धारित हो जाएगा।